तो हम सबसे पहले सीखेंगे स्टैक navigation. दोस्तों स्टैक navigation ऐसी navigation है जिसकी मदद से हम एक पेज से दूसरे पेज के अंदर नेविगेट करते हैं within page. Within page का मतलब है कि एक पेज के अंदर रहते हुए हम दूसरे पेज के ऊपर नेविगेट करते हैं। जिस तरह से अगर आपने कभी ई कॉमर्स वेबसाइट देखी हो तो हम सबसे पहले होम पे होते हैं, फिर हम वहाँ पे कहीं पे भी बटन लिखा होता है गो टू शॉप, तो हम शॉप के ऊपर क्लिक कर, करेंगे, वहाँ पे चले जाएंगे शॉप के ऊपर। वहाँ पे हमारे पास प्रोडक्ट्स आ रही होंगी, तो किसी भी प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम उस सिंगल प्रोडक्ट की जो डिटेल वाला पेज है ना उसके ऊपर मूव कर जाएंगे। इसके अंदर जितनी भी navigation इस्तेमाल हो रही है ना, इसे बोलते हैं स्टैक navigation, जो एक पेज से दूसरे पेज के अंदर, एक वेबसाइट के अंदर रहते हुए एक पेज से दूसरे पेज के अंदर हमें मूव करवाने के लिए इस्तेमाल होती है। इसे हम मेन navigation के ऊपर अप्लाई नहीं कर सकते, करते भी हैं, अगर करना चाहें कर सकते हैं, लेकिन जो वो इसका ज़्यादा इस्तेमाल है ना वो होता है आपका विद इन पेज की पेजों के अंदर रहते हुए एक पेज से दूसरे पेज के अंदर नेविगेट करना। जिस तरह से अगर आपने log in sign up form देखा हो तो एक हमारे पास फॉर्म आता है, वहाँ पे साइन अप नीचे लॉग इन लिखा हुआ है, तो हम लॉग इन वाले बटन के ऊपर क्लिक करके अगेन लॉग इन वाली स्क्रीन के ऊपर चले जाते हैं। तो इस सब को बोलते हैं स्टैक navigation. तो ये navigation जो हम क्रिएट करेंगे, ये हमसे हम सबसे पहले होम स्क्रीन के ऊपर है, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे गो टू अबाउट, अबाउट के ऊपर क्लिक किया तो हम अबाउट वाले पेज के ऊपर चले गए। अब वहाँ पे हमने क्लिक किया गो टू ब्लॉग, तो हम ब्लॉग वाले पेज के ऊपर चले गए। अब इसके हमने अगर बैक आना है, इस बैक के ऊपर क्लिक करेंगे तो हम बैक मूव हो जाएंगे और यहाँ पे हम नेक्स्ट पेज के ऊपर जाना, जाने के लिए गो टू ब्लॉग के ऊपर इस तरह से हम करेंगे, ठीक है। इस तरह से हम एक पेज के अंदर रहते हुए दूसरे पेज के अंदर नेविगेट करेंगे, अपनी navigation को मूव करवाएंगे। दोस्तों बहुत ही सिंपल है, जस्ट आपने थोड़ा सा ख्याल रखना है चीज़ों का और आपको जो चीज़ें हैं बहुत ही आसान लगेंगी। अगर आप फॉलो अलोंग करोगे ना तो आपके लिए ज़्यादा आसान नहीं है। अगर आप खुद से बताने लग जाओगे तब आपके लिए बहुत ज़्यादा एरर्स आ सकते हैं। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप मुझे फॉलो अलोंग करो। अब सबसे पहले देखो कि जब भी आपने स्टैक navigation लगानी है ना, तो ये आपके पास एक वेबसाइट है React Navigation के, के नाम से। इसके अंदर आपके पास stack navigation, native stack, drawer, bottom nav, bottom tabs, material, bottom tabs, material, top back tabs, मतलब हर तरह की navigation आपके पास यहाँ पे मौजूद है। ये हमारे पास फर्स्ट पे आ रही है स्टैक navigation. इसको हमने किस तरह से लगाना है दोस्तों, ये सारे स्टेप आपके सामने सारे लिखे हुए हैं, लेकिन इनको फॉलो करना स्टार्ट में जो beginners हैं उनके लिए मुश्किल होता है। उन्हें नहीं पता होता कि हमने इनमें से कौन से पैकेज इंस्टॉल करते और करने और किस तरह से करने हैं। तो आपने यहाँ पे कोई भी एक जो स्नैक है वो क्रिएट कर लेना है Expo वेबसाइट के ऊपर। अगर आप इसके ऊपर क्रिएट ना करो तो आपके पास जो React मतलब Native का अगर प्रोजेक्ट ओपन है वी एस कोड के अंदर तो आप उसको भी इस्तेमाल कर सकते हो। अब सबसे पहले जो इसका ये ऑलरेडी कोड है इसको सारे को मैं हटा दूंगा, जस्ट सेफ एरिया कंटेंट रखेंगे और ये सारे नीचे से कंटेनर वगैरह भी हटा दूंगा, ये एस एल भी, इम्पोर्ट भी और स्टाइल भी और ये टेक्स्ट भी। ठीक हो गया, मैं बिल्कुल सिंपल से पेज को रखा है और ये स्टाइलिंग भी इसकी हटा दूंगा। अब मेरे पास कोई भी एरर यहाँ पे नहीं रहेगा। अब कंपोनेंट्स के अंदर ना ये मेरे पास एक ऑलरेडी कंपोनेंट मौजूद है, तो इसको मैं यहाँ से कर दूंगा डिलीट, क्योंकि मुझे बिल्कुल हर चीज़ जो है ना वो नए सिरे से चाहिए। अब ये कंपोनेंट वाला फोल्डर मेरे पास ख़त्म हो गया। अब यहाँ पे मैं इसके अंदर एक फ़ाइल लूँगा, या इसके अंदर नहीं हम मेन डायरेक्टरी के अंदर लेते हैं navigation के लिए, ताकि आपको मज़ीद अच्छे से चीज़ें समझ आ जाए। तो इसको हम स्क्रीन के लिए रखेंगे। अब प्रोजेक्ट के अंदर ना मैं यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, मुझे करनी है प्रोजेक्ट के अंदर, तो इसको मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ। तो ये प्रोजेक्ट वाला फोल्डर और ये इसके ऊपर आके यहाँ पे न्यू फाइल क्रिएट करूँगा। इसको मैं नाम दूंगा my stack, my stack dot J S. इसका मतलब है कि मेरी स्टैक navigation. ठीक हो गया। अब दोस्तों अब अगर यहाँ पे आप देखो ना तो आपके पास सबसे पहले पैकेज है कि आपने इस पैकेज को इंस्टॉल करना है, N P M install React Navigation slash stack. अगर आपको ये मैं पहले अपनी ये वाले दिखाऊँ तो इसके अंदर भी आपके पास सेम ये वाला जो पैकेज है वो इंस्टॉल है नेटिव स्टैक इसके अंदर। ठीक है, तो आप यहाँ पे नेटिव स्टैक या स्टैक इनमें से कोई भी यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ नेटिव स्टैक को, ये आपके लिए थोड़ा ज़्यादा सिंपल है। ठीक हो गया। तो आप इसको यहाँ पे अगर आप यूज़ कर रहे हो वी एस कोड का तो आप एन पी एम के अंदर जाके ये कमांड को पेस्ट कर दोगे, ये कमांड। इसके अलावा हमें और भी इसके साथ प्लगइन चाहिए होंगे। अगर आप यहाँ में नीचे आओगे तो ये आपके पास नीचे और भी प्लगइन है जो आपने इसके साथ इंस्टॉल करने हैं। लेकिन सिंपल आपको बताऊंगा कि आपने जहाँ पे जाना है इस मतलब स्नैक के ऊपर, यहाँ पे आपने लिखना है इंपोर्ट, यहाँ पे करली ब्रैकेट्स, और करली ब्रैकेट्स के अंदर इसका जो नेम है वो आपने यहाँ से कॉपी कर लेना है। ये अब आपको कॉपी करवा रहा हूँ, क्रिएट नेटिव स्टैक नेविगेटर, और यहाँ पे आपने इसको कर देना पेस्ट। फिर उसके बाद फ्रॉम, और यहाँ पे आपने ना जस्ट इस ये जो आपके पास है ना ये वाला पैकेज, इसका नाम आपने लिखना है, ये वाला, ये इतना आपने इसका नाम रखना है, इसको यहाँ पे आपने लिख देना। आप खुद से भी इसको टाइप कर सकते हो, React Native slash native stack. अब आपने इतना लिखा, ये आपके पास पूछ रहा है कि आप इसके अंदर और इसके अंदर आपने ये वा, ये ये वाले पैकेजेस आपने इंस्टॉल करने हैं, तो आप यहाँ पे ऐड डिपेंडेंसी करोगे तो आपके पास ऑटोमेटिकली ऐड कर देगा। अब इसके अलावा हमें एक और भी पैकेज चाहिए, React Native navigation slash native, React navigation slash native, हमें ये भी चाहिए, तो यहाँ पे हम ऐड के ऊपर क्लिक कर देंगे, ये भी ऐड हो जाएगा। ठीक हो गया। अब मुझे एक और भी चाहिए React Native safe area content, तो मैंने इसको भी इंस्टॉल कर दिया। फिर मुझे चाहिए React Native स्क्रीन, तो मैंने इसको भी इंस्टॉल कर दिया, यहाँ पे क्लिक करके मैंने इंस्टॉल कर दिया। लेकिन अगर आप यूज़ कर रहे होगे V S code V S code का, तो आप यहाँ पे करोगे इन सब पैकेजेस को इंस्टॉल। ये मेरे पास React Native पेपर और आइकन, इन दोनों को छोड़ के, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट उन्होंने इंस्टॉल किए हुए थे। ये जो आपके पास चार आ रहे हैं ना, इन चार पैकेजेस को आपने इंस्टॉल करना है। आप अगर ख़ुद से टाइप करोगे तो मैं आपको समझा देता हूँ। यहाँ पे मैं आपको को एक टेक्स्ट के साथ ना, टेक्स्ट के साथ समझा देता हूँ। आप यहाँ पे लिखोगे N P M, N P M I और इस सारे को आप कॉपी करोगे, इस सारे को आप कॉपी करो और यहाँ पे ठीक हो गया। और सेकंड आपका सेम इसी तरह से आप एक लाइन के अंदर इन सबको रख के ना यहाँ पे, और ये वाला सेफ एरिया कंटेंट मेन इसके अंदर ना ये पैकेजेस जो है वो आपके ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पैकेजेस सारे इंस्टॉल हो गए तो बाकी आपके लिए कोई भी चीज़ इतनी ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ये स्क्रीन ठीक हो गया। इस तरह से आपने ये चारों जो है ना वो एक लाइन के अंदर लिख के इनको जस्ट जो वी एस कोड का टर्मिनल है ना इसके अंदर जाके पेस्ट कर देना, तो आपके ये सारे पैकेजेस इंस्टॉल हो जाएंगे। I hope आपको इस चीज़ की समझ आ गई होगी। ठीक हो गया। अब यहाँ तक आप चले गए ना, अब उसके बाद आपके लिए चीज़ें सिंपल है बिल्कुल ही। जस्ट आपने यहाँ पे लिखना है, यहाँ पे एक कांस्टेंट, और कांस्टेंट को आप कोई भी नाम दे सकते हो। मैं इसको स्टॉक दूंगा और फिर ये क्रिएट नेटिव स्टॉक जो है ना इसको हम यहाँ पे लिख देंगे, React Native स्टॉक यहाँ पे। ठीक हो गया। और इसके नीचे हम एक फंक्शन लेंगे, इसको हम यहाँ पे नाम देंगे फंक्शन माई स्टॉक। और यहाँ पे आप जिस तरह से नॉर्मली फंक्शन मतलब एक कोई भी कंपोनेंट लगाते हैं उस तरह से हम इसके अंदर कंपोनेंट लगाएंगे। कंपोनेंट लगा दिया और यहाँ पे हम एक्सपोर्ट और डिफ़ॉल्ट माई स्टॉक, ठीक हो गया ये वाला। और अब इसके अंदर ना हम यहाँ पे एक ये जो हमारे पास स्टॉक है ना इसके साथ हमारे पास होता है navigation. हम यहाँ पे स्टॉक डॉट नेविगेटर नेविगेटर और इसको यहाँ पे हम कर देंगे क्लोज स्टॉक नेविगेटर, ठीक हो गया। अब यहाँ पे हमें हर स्टॉक के साथ एक स्क्रीन चाहिए, तो यहाँ पे मैं स्टॉक करूँगा और डॉट स्क्रीन, ठीक हो गया। यहाँ पे एस इसका कैपिटल, यहाँ पे ये आपका एक हो गया। अब यहाँ पे ना मुझे मतलब मैं यहाँ पे इसको नेम दे सकता हूँ कि जो फर्स्ट मेन्यू है उसका मेरे पास क्या नेम हो, जिस तरह से ये लिखा हुआ है तो फर्स्ट को मैं दे देता हूँ यहाँ पे नेम होम, नेम और स्लैश होम, कि फर्स्ट वाला जो मेन्यू है वो मेरे पास होम हो। अब ये जो माई स्टॉक है ना इसको आपने लगाना कहाँ पे है, आप इसको लगाओगे ऐप डॉट जी एस के अंदर, क्योंकि ये आपके विद इन पेज navigation है तो आपने इसको यहाँ पे लगाना है। लेकिन इसको लगाने के लिए भी है ना आपने यहाँ पे आपके पास रिएक्ट नेविगेट navigation नेविगेटर होता है जिसको जिसके अंदर आपने इस navigation को लगाना है, अदरवाइज आपकी navigation वर्क नहीं करती। तो आप यहाँ पे navigation कंटेनर लिखोगे, यहाँ पे आप, मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। ये हमारे पास React Native जो हमने वहाँ पे पैकेज इंस्टॉल किया था ना, उसी के अंदर है ये वाला navigator container, import navigator container. तो हम यहाँ पे लिखेंगे इंपोर्ट नेविगेटर कंटेनर फ्रॉम, और यहाँ पे हम React Native navigation ये वाला, और ये हमारे पास एट द रेट और ये आ गया React Native navigation slash native. अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पे भी सेम उसी तरह से है, ठीक हो गया, ये आपके पास आ गया। अब इसको आप यहाँ पे सेफ एरिया कंटेंट को बेशक हटा दो यहाँ पे, और ये जो आपने यहाँ पे किया था ना माई स्टॉक को आप यहाँ पे इंपोर्ट करो और यहाँ पे लिखो माई स्टॉक फ्रॉम और यहाँ पे स्लैश और ये मेरे पास आ गया माई स्टॉक, ठीक हो गया। और इस माई स्टॉक को मैं इसके अंदर कर दूंगा रैप, इसके अंदर रैप किया और ये मेरे पास होम के नाम से एक मेन्यू बन गया। अब इसके अंदर मैंने अभी कोई कंपोनेंट नहीं लगाया, लेकिन मेरे पास ये आ रहा है, ठीक हो गया। अब इसके अंदर मैं कंपोनेंट किस तरह से लगाऊंगा? कंपोनेंट लगाना बिल्कुल ही सिंपल है, आप अलग से कंपोनेंट की फ़ाइल बना लो तब भी ठीक है, और यहाँ पे अगर आप कोई कंपोनेंट डिफाइन करते हो तो वो भी बिल्कुल आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो यहाँ मैं एक इस यहाँ पे करूँगा होम स्क्रीन को, और मैं आपको अलग फाइल के अंदर भी बना के दिखाऊंगा कि आपने अलग फाइल के अंदर किस तरह से बनाना होता है, ठीक हो गया। और यहाँ पे रिटर्न, और रिटर्न के अंदर मैं यहाँ पे एक व्यू, और व्यू के अंदर मैं लूँगा एक टेक्स्ट कंपोनेंट, जिस तरह से हम लिखते हैं। इसके अंदर लिखूँगा होम स्क्रीन, होम स्क्रीन, और ये मैं टेक्स्ट को भी कर दूंगा यहाँ पे क्लोज, साथ में इसको मैं व्यू के अंदर कर दूंगा रैप स्लैश व्यू, ठीक हो गया। और ये जो टेक्स्ट और व्यू है इसको मैं इंपोर्ट कर लूँगा React Native से, इंपोर्ट और यहाँ पे व्यू स्लैश टेक्स्ट, टेक्स्ट और फ्रॉम और रिएक्ट और React Native, ठीक हो गया। ये मैंने वहाँ से इंपोर्ट कर ली। अब ये आपके पास होम स्क्रीन है ना, इसको हम यहाँ से कॉपी करेंगे, कॉपी करके हम यहाँ पे लगा देंगे कंपोनेंट्स। ये हमारे पास एक इसका जो है ना वो एट्रीब्यूट है कंपोनेंट्स, और इसके अंदर हम होम स्क्रीन को पेस्ट कर देंगे, ठीक हो गया। आई थिंक है कंपोनेंट, इसको हटा देता हूँ। ये अब होम स्क्रीन मेरे पास यहाँ पे आ गया, और इसको मैं यहाँ पे थोड़ा सा कर देता हूँ ताकि आपको टेक्स्ट थोड़ा सा और अच्छे से नज़र आए यहाँ, ठीक है। ये वाला आई होप आपको थोड़ा सा अच्छे से आप नज़र आ रहा है। अभी तो इसको स्पेस करके होम स्क्रीन पेज में इसको लिख देता हूँ ताकि आपको अच्छे से नज़र आए। मेरे पास आ गया होम स्क्रीन पेज, और यहाँ पे इसका मैं जो एच है वो कर देता हूँ कैपिटल, ठीक हो गया। अब मुझे यहाँ पे चाहिए इसके साथ एक अबाउट के लिए, तो यहाँ पे इसको कॉपी पेस्ट करूँगा और यहाँ पे मैं इसका नाम चेंज करूँगा अबाउट, और यहाँ पे लिख दूँगा अबाउट स्क्रीन, अबाउट स्क्रीन, ठीक हो गया। और ये अबाउट स्क्रीन मैंने ऊपर डिफाइन नहीं किया, तो इसी को मैं यहाँ से कॉपी करके नीचे पेस्ट कर दूँगा और जहाँ पे मेरे पास ये होम स्क्रीन लिखा हुआ है ना, वहाँ पे लिख दूँगा अबाउट स्क्रीन। अबाउट स्क्रीन किया। अब मेरे पास यहाँ पे अबाउट स्क्रीन शो नहीं हो रहा। क्यों नहीं शो हो रहा? क्योंकि मैं इसके अंदर भी मतलब उसको नेविगेट नहीं करवा रहा, तो इसलिए मैंने इसको ऐसे रखूँगा और इसको करेंगे यहाँ पे सेव। तो होम आ गया। अब होम से ना मैं यहाँ पे इसको एक पैरामीटर पास करूँगा, ये मेरे पास होम है तो यहाँ पे इसको कर दूँगा अबाउट, अबाउट स्क्रीन, ठीक है। और अगर इसको अपने वैसे चेक करना हो तो चेक करने के लिए आप चेक करने के लिए जहाँ पे आपका होम स्क्रीन आ रहा है ना, वहाँ पे भी आप एक दफ़ा अबाउट स्क्रीन कर दो तो आपके पास आ जाएगा अबाउट स्क्रीन पेज। तो आप, आपको ये तो पता चल गया कि आपकी दोनों स्क्रीन जो है ना वो मौजूद है। अब इनको आपस में से स्विच किस तरह से करना है। अब जब आप हो ना होम पे, तो आपने होम के ऊपर बटन को क्लिक लगाना है कि आप क्लिक करो और क्लिक करने के बाद आप चले जाओ अबाउट वाली स्क्रीन के ऊपर। तो वो आप किस तरह से करोगे, वो करना बिल्कुल सिंपल सा है। जो भी आपका होम वाला है ना कंपोनेंट, जिस तरह से ये आपका लगा हुआ है, इसको थोड़ा सा ना ब्यूटीफुल बना देता हूँ कोड को, ताकि आपको चीज़ें जो है ना वो सही क्लियर नज़र आए, जिस तरह से हम नॉर्मल कोड करते हैं, ठीक है। ये मैं टेक्स्ट को भी नीचे कर देता हूँ और इसको भी यहाँ पे प्रॉपर हमें कंपोनेंट जो है ना वो नज़र आए, ठीक हो गया। और यहाँ पे ठीक हो गया। अब ये आपको एक प्रॉपर कंपोनेंट ये वाला लग रहा है, यहाँ वाला और ये वाला। अब आपको टेक्स्ट भी नज़र आ रहा होगा और इसके अंदर आपको बाकी चीज़ें भी सारी नज़र आ रही होंगी। और इसको भी हम यहाँ तो कर देते हैं और इसको स्टार्ट में, ताकि एक लाइन के अंदर आपको ये टेक्स्ट भी नज़र आ रहा होगा, ठीक है। अब ये वाला अब होम स्क्रीन बन गया और मैं इसी होम स्क्रीन को कॉपी करके एक दफ़ा अगेन अबाउट स्क्रीन लिख देता हूँ और यहाँ पे इसका नाम कॉपी करते हैं अबाउट स्क्रीन, और यहाँ पे हम कर देते हैं अबाउट स्क्रीन स्क्रीन पेज, ठीक हो गया, ताकि आपको अच्छे से समझ आए। अब इस होम के ऊपर हम यहाँ पे ना अगर navigation लगाना चाहते हैं तो सबसे पहले इसके अंदर हमने ये एट्रीब्यूट मतलब पास करना है navigation. Navigation अगर आप इसके अंदर navigation पास नहीं करोगे तो ये वर्क नहीं करेगा। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे बटन का टैग लेना है, यहाँ पे बटन, क्योंकि आप React Native का इस्तेमाल कर रहे हो तो जब भी आप बटन यहाँ पे लिखोगे आपने पहले ऊपर बटन को इंपोर्ट करना है जो कि React Native का कंपोनेंट है। आप यहाँ बटन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रेसेबल भी इस्तेमाल कर सकते हैं, टचेबल ओपेसिटी वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इसका मैं टाइटल दूंगा go to about, go to about, ठीक हो गया। तो मेरे पास एक बटन बन गया गो टू अबाउट। अब इस गो टू अबाउट के ऊपर मेरे पास है ऑन प्रेस, कि जब भी इसके ऊपर प्रेस करें, प्रेस करने के बाद आपके पास एक जो फंक्शन है वो कॉल हो जाए। एक आप यहाँ पे एक एरो फंक्शन चलाओगे यहाँ पे, और यहाँ पे ठीक हो गया। और यहाँ पे आप लिखोगे navigation डॉट नेविगेट, नेविगेट और नेविगेट होने के बाद आप इस यहाँ पे जो आपका नेम आ रहा है उस नेम का नाम या उस रूट का यहाँ पे नेम लिखोगे। आप मुझे अबाउट पे जाना तो यहाँ पे अबाउट लिखूंगा। अब यहाँ मैं गो टू अबाउट के ऊपर क्लिक करूँगा तो मैं अबाउट वाली जो स्क्रीन है उसके ऊपर चला जाऊँगा और मेरे पास यहाँ पे बैक वाला बटन भी आ रहा है ये वाला, ठीक है। क्लिक करूँगा इसके बैक के ऊपर चला जाऊँगा और गो टू अबाउट के ऊपर क्लिक करूँगा तो ये मैं अबाउट वाला जो स्क्रीन है उसके ऊपर चला गया। तो आप इस तरह से बिल्कुल ही आसानी के साथ जो अपनी navigation है वो अप्लाई करवा सकते हो। अब ये जो आपके पास अबाउट वाली स्क्रीन है ना, मैं चाहता हूँ कि अबाउट वाली स्क्रीन के ऊपर मैं क्लिक करूँ, वहाँ पे एक मेरे पास बटन हो, वहाँ पे लिखा हो गो टू बैक होम, या मैं कोई नेक्स्ट स्क्रीन जो है ना वो डिस्प्ले करवाना चाहता हूँ। तो नेक्स्ट स्क्रीन के लिए मैं यहाँ पे कर लेता हूँ यहाँ पे ब्लॉग को, और यहाँ पे हम एक ब्लॉग के लिए भी स्क्रीन ले लेते हैं, इसी को हम यहाँ कॉपी पेस्ट कर लेंगे और यहाँ पे हम इंस्टेड ऑफ अबाउट यहाँ पे कर देंगे ब्लॉग स्क्रीन, और सिंपली इसको यहाँ से कॉपी किया और ब्लॉग स्क्रीन और यहाँ पे भी हमने टेक्स्ट दे दिया। अब ये जो अबाउट वाली स्क्रीन है यहाँ पे हम दिख-, दिखेंगे navigation, navigation और सेम यहाँ पे हम एक बटन लेंगे, यहाँ पे हम जो ऊपर हमने बटन आ रहा है डिकॉल किया हुआ है उसी को हम यहाँ पे लिख लेंगे। सबसे पहले इसको हम टाइटल देंगे, टाइटल इसको देता हूँ go to blog, go to blog, ठीक हो गया, गो टू ब्लॉग। और फिर हम यहाँ पे इसको दे देंगे ऑन प्रेस कि जब भी इसके ऊपर प्रेस हो तो मेरे पास एक एरो फंक्शन चल जाए। आपने इस तरह से इसको लिखना है, अगर आप इस तरह से नहीं लिखोगे तो आपका ये वर्क नहीं करेगा। यहाँ पे आप navigation, navigation dot navigate, navigate होने के बाद आपने यहाँ पे स्क्रीन का नाम लिखना है, आपने कंपोनेंट का नाम नहीं लिखना। यहाँ पे आपने होम स्क्रीन या अबाउट स्क्रीन को नहीं पास करना। जो आप यहाँ पे नाम पास कर रहे हो ना, यहाँ पे आपने नेम पास किया होम, फिर अबाउट पास किया, फिर ब्लॉग पास किया, तो आपने ये वाले नेम वहाँ पे पास करने हैं। तो मैं यहाँ पे नेम पास कर दूंगा ब्लॉग। आप गो टू अबाउट के ऊपर क्लिक करूँगा तो मेरे पास आ गया गो टू ब्लॉग, इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो मैं ब्लॉग वाली स्क्रीन के ऊपर चला गया। आ रही समझ, ये ब्लॉग वाली स्क्रीन के ऊपर है। और ये जो ब्लॉग वाली स्क्रीन है इसके ऊपर मैं बैक, बैक वाला ये मेरे पास ऑलरेडी बटन आ रहा है, तो यहाँ पे बैक वाला मैं अलग से भी क्रिएट कर सकता हूँ और मैं इसी को भी यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन ब्लॉग के ऊपर मैं यहाँ पे जो होम स्क्रीन है उसके ऊपर वापस जाना चाहूँगा। वो भी सिंपल है जिस तरह से आपको समझाया कि आप इसके जो बटन का कलर है वो भी हम चेंज कर देते हैं। बटन का कलर हम यहाँ पे इसको कर देते हैं, अ, ब्लैक, ठीक है। और अब अगर देखेंगे तो ये मेरे पास ब्लैक बटन आ रहा है, ठीक है। ये जो अब ब्लॉग स्क्रीन है ना, बल्कि इसको भी आप एक दफ़ा, क्योंकि आपको सिंपल चीज़ें मैंने समझा दी हैं, बल्कि होम वाला हम कर लेते हैं। यहाँ पे navigation, ताकि जो स्टूडेंट्स हैं उनको अच्छे से समझ आ जाए चीज़ें। यहाँ पे navigation किया और इसको हम यहाँ से कर लेंगे पूरे को कॉपी, यहाँ तक कॉपी करेंगे और इसके नीचे हम इसको पास कर देंगे। यहाँ पे आप लिख देंगे गो टू होम और यहाँ पे हम अपने बटन का नाम लिख देंगे। मेरे पास कौन सा है, होम, सॉरी स्क्रीन जो है वो आ गया। और इसका यहाँ पे हम कलर, कर, कलर कर देंगे यहाँ पे एफ़ वन एफ़ वन और एफ़ वन के मतलब लाइट वाला जो वाइट है वो मैं इसके ऊपर कर देता हूँ। अब इसके ऊपर क्लिक किया गो टू ब्लॉग और ब्लॉग के ऊपर मेरे पास आ रहा गो टू होम, इसके ऊपर क्लिक किया वापस होम पे चला आया। यहाँ पे और भी मैं डिफरेंट कलर जो है वो दे सकता हूँ, ग्रीन भी कर सकता हूँ। यहाँ पे ग्रीन वाला बटन है गो टू ब्लॉग और होम पे चला गया। अब सम टाइम ना मुझे ये वाला हेडर नहीं चाहिए होता, जो आपको हेडर यहाँ पे शो हो रहा है ना वो मुझे नहीं चाहिए। तो उस हेडर को आप किस तरह से ऐड करते हो, यहाँ पे आपके पास एट्रीब्यूट होता है ऑप्शंस, ऑप्शंस और यहाँ पे और यहाँ पे आप लिख दो हेडर शोन, हेडर शोन और इसको आप कर दो यहाँ पे फॉल्स, ठीक हो गया। और अब ये आपका जो हेडर है वो शो नहीं हो रहा, ठीक हो गया। अब हेडर आपने गायब कर दिया। अब हेडर गायब करने का मतलब है कि आप पूरी स्क्रीन नए सिरे से बना रहे हो। अब जब नए सिरे से बना रहे हो तो वहाँ पे हमें एक बटन भी तो चाहिए जो मतलब आपके बा, जो बाकी navigation है उनको ऑपरेट करे। तो उसके लिए हम यहाँ पे Drawer Navigation इस्तेमाल कर सकते हैं। हम इसके लिए टैब navigation, टॉप navigation और इसके अलावा आपके पास साइड बार navigation है वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। आई होप आपको यहाँ तक समझ आ गई होगी कि किस तरह से हम ये वाले जो फंक्शनैलिटी है उसको अचीव कर सकते हैं। जब जैसे अगर आप ना बैक के लिए navigation क्रिएट करना चाहो, जिस तरह से ये अबाउट पे चला गया, तो अबाउट के ऊपर मैं चाहता हूँ कि मुझे एक बटन हो जो वहाँ पे लिखा हो कि गो टू बैक, तो यहाँ मैं लिख दूँगा एक प्रेसेबल, एक मैं ऊपर ले लेता हूँ प्रेसेबल कंपोनेंट को। पहले हम यूज़ कर रहे हैं बटन को, अब मैं यहाँ पे ले लेता हूँ प्रेसेबल, ठीक हो गया। और इसको यहाँ से कॉपी करते हैं, यहाँ पे प्रेसेबल और इसका हम यहाँ पे करते हैं क्लोज यहाँ पे, ठीक है। और इसके अंदर मैं टेक्स्ट दे देता हूँ, कोई भी टेक्स्ट इसका मैं दे देता हूँ बैक, ठीक हो गया। ये मैंने इसको टेक्स्ट दे दिया और इस जो ये प्रेसेबल है ना इसके ऊपर लिखूँगा ऑन प्रेस, कि जब इसके ऊपर प्रेस किया जाए देन क्या करो, देन सेम उसी तरह से फंक्शनैलिटी हो जाएगी जिस तरह से आप पहले फंक्शन जो है वो पास कर रहे थे। जस्ट आपने यहाँ पे लिखना है navigation और यहाँ पे गो बैक, इतना सा बस आपने लिखना है। ये वाला जो बटन है इसके ऊपर navigation गो टू बैक। आप वोट पे क्या क्या मेरे पास बैक आ रहा है, बैक के ऊपर क्लिक करूँगा, बैक वाला जो पेज है उसके ऊपर चलना जाऊँगा। अब इस बैक की जगह पे आप कोई आइकन क्रिएट कर लो, जिस तरह से आप वेबसाइट के ऊपर या ऐप्स के ऊपर देखते हो सर्कुलर आइकन बना होता है जिसके ऊपर मतलब लेफ़्ट वाला या बैक वाला आपके पास एरो लगा होता है, तो आप इसके अंदर एरो लगाओ, क्लिक करो और बैक स्क्रीन के ऊपर चला जाओ। आई होप आपको यहाँ तक जो स्टैक navigation है उसकी कंप्लीट समझ आ, आई आ चुकी होगी। मैंने पूरी कोशिश की है कि आपको एक एक चीज़ इसके अंदर समझाऊँ। अगर फिर भी आपका कोई सवाल हो स्टैक navigation के हवाले से तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।